गाइस अस्सलाम वालेकुम this is Shavez Khan और आप देख रहे हैं fluffy cats. तो दोस्तों, अगर आप भी इतना प्यारा सा छोटा सा जानवर अपने घर पे लाना चाह रहे हैं तो इससे पहले देख लीजिए कि इनका Monthly expense कितना होता है। दोस्तों, ये हाथी की तरह है, इन्हें खरीदना तो आसान है, पालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आज की वीडियो में हम पूरी डिटेल आपको देंगे कि अगर आप एक Persian cat लाते हैं तो उसका Monthly expense कितना होने वाला है। तो दोस्तों, अगर हम सबसे मतलब मेन मेन चीज़ें जो है वही ऐड करने वाले हैं, कोई फालतू का एक्सपेंस नहीं करेंगे, जो बिल्कुल बेसिक चीज़ है, जो अगर आपके पास कैट है वो रखना ज़रूरी ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, सबसे पहले आते हैं इनकी बेसिक नीड में इनका फूड। तो दोस्तों, अगर मैं आज के टाइम पे बात करूं ड्राई फूड के अंदर रॉयल कैनाइन से अच्छा कोई फूड नहीं है। इससे अगर आप सस्ता फूड खिलाते हैं, अगर किसी बजट फूड की तरफ जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा आपकी कैट को नुकसान कर सकता है। जितने रुपए आप फूड पे बचाएंगे उतने रुपए आपको डॉक्टर को देने पड़ेंगे। तो दोस्तों, अगर हम रॉयल कैनाइन कैट फूड की बात करें तो टू के जी एटीन हंड्रेड रुपीज़ का आता है। तो आठ अठारह सौ रुपये का आपको टू के जी का फूड पड़ने वाला है, जो कि एक महीना एक कैट के लिए चलेगा। और दोस्तों, इसके बाद जो मेन चीज़ आती है वो आती है इनका शुशु पॉटी करने के लिए जो लिटर बॉक्स होता है वो। तो दोस्तों, जो इनकी लिटर सैंड है वो कम से कम एक मंथ में एक कैट के लिए एट के जी के करीब लगती है। अगर हम एडल्ट कैट की बात करें, बाकी यूजेज के ऊपर डिपेंड करता है कि कैट कितना यूरिन करती है, कितना बार पॉटी जाती है। अगर उसका पेट खराब है तो वो ज़्यादा इस्तेमाल होगा लिटर सैंड। तो हम एक अप्रॉक्स लेके चलते हैं एट के जी। अगर एट के जी की बात करें हम तो लगभग आप मान के चलें उसका खर्चा आने वाला है आपको आठ सौ रुपये। ठीक है, मैं अप्रॉक्स अमाउंट लेके चल रहा हूँ, कहीं पे इसकी कॉस्टिंग कम भी हो सकती है, कहीं पे इसकी ज़्यादा हो सकती है। तो अट्ठारह सौ रुपये प्लस आठ सौ रुपये टोटल छब्बीस सौ रुपये हो गए। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं एक और मेन चीज़ जो बहुत सारे लोग आज के टाइम पे छोड़ देते हैं दोस्तों, अपनी कैट की वैक्सीनेशन करवाना। दोस्तों, कैट की वैक्सीनेशन करवाना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे वायरसेस से जिनका कोई इलाज नहीं है उससे कैट बच जाती है। अगर आप वैक्सीनेशन नहीं करवाते तो आपकी कैट को वो वायरल हो सकता है और उसके होने के बाद बहुत कम चांसेस होते हैं कि कैट सर्वाइव कर जाए। तो आज के टाइम पे कैट की वैक्सीनेशन की कॉस्टिंग मैं बताऊं तो ईयरली दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये लगते हैं। आओगे तो ईयरली दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये कैट की वैक्सीनेशन में लग जाते हैं। और अगर हम इसे डिवाइड करते हैं ट्वेल्व मंथ से तो आप डिवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन दोनों का लेके चलें तो मंथली हम टू हंड्रेड रुपीज़ इसको काउंट करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों टू हंड्रेड रुपीज़ और छब्बीस सौ में जोड़ लेते हैं तो इसका कॉस्टिंग होता है टोटल अट्ठाईस सौ रुपये।
ठीक है। और उसके बाद आपने अपनी कैट के लिए ट्रीट भी लेके आनी है, ठीक है, जैसे जेली फूड हो गया, क्रीमी ट्रीट हो गया, तो ये भी लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसकी कॉस्टिंग अगर हम जोड़ते हैं तो टोटल ये आपका तीन हज़ार रुपये बैठता है monthly expense of a Persian cat. और दोस्तों बहुत सारे लोग मिट्टी रख लेते हैं या बदरपुर रख लेते हैं, तो वो बिल्कुल गलत है, हाइजीन नहीं मेंटेन होता उससे, और उससे बहुत सारी कैट्स को बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, फिर वो बाद में बोलते हैं कि सर अब इसे कैसे सही करें। तो कैट लीटर ज़रूर रखें। ये तीनों चीज़ जो मैंने बताई है ये मैंडेटरी है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, लेकिन इससे कम नहीं जा सकते आप, इससे कम बिल्कुल भी नहीं जा सकते। अगर हम कैट फूड की भी बात करते हैं तो कैट फूड में आप होममेड फूड रेडी कर सकते हैं, लेकिन आज के टाइम पे चिकन इतना महंगा है, ढाई सौ रुपये, दो सौ चालीस रुपये, और वो लगता भी ज़्यादा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका अगर पैकेट फूड दो किलो लग रहा है तो आपका होममेड फूड कम से कम चार किलो लगने वाला है, क्योंकि इसमें मॉइस्चर ज़्यादा होता है, ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है। कैट की जो रिक्वायरमेंट होती है वो ड्राई फूड के कंपैरिजन में ग्रेवी फूड ज़्यादा लगता है। तो दोस्तों इसमें भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो टोटल कॉस्टिंग जो है फूड की, लिटर की और वैक्सीनेशन की बैठती है तीन हज़ार रुपये, इससे कम नहीं हो सकता। तो दोस्तों आप अगर दस बारह हज़ार या छः हज़ार या चार हज़ार या फ्री में भी कहीं से बिल्ली ला रहे हैं तो ये ज़रूर सोच लीजिएगा कि इसका Monthly expense तीन हज़ार रुपये होता है। मेंटली भी इसके लिए प्रिपेयर रहिए, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं उनके पास पैसे होते हैं लेकिन वो खर्च नहीं करते। कोई ऐसे होते हैं कि उन्हें पता ही नहीं होता कि ये खर्चा भी होता है, दूध रोटी उसे खिलाते हैं और बिल्ली मर जाती है। तो ये ना करें दोस्तों, पहले सोच लीजिए, समझ लीजिए। अगर आपके पास पैसे हैं आप खर्च भी कर सकते हैं, तो उसके साथ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इनका टाइम टू टाइम लिटर साफ करना, इनकी क्लीनिंग करना, इनकी वैक्सीनेशन करवाना, डीवॉर्मिंग करना, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। इन्हें नहलाना, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं इनके साथ। जो मोहब्बत करता है उसको तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लगती, लेकिन ये स्टार्टिंग जो एक न्यू पेट पेरेंट है उन्हें नहीं पता होता, तो इसलिए वो सोचते हैं कि हाँ भाई ये तो एक ऐसे ही जानवर हम लिया है, ठीक है, अब इसका कुछ नहीं करना। लेकिन बाद में जब वो रखते हैं, जब उन्हें पता लगता है कि इसके तो खर्चे और इसको बहुत ज़्यादा केयर देनी पड़ती है। अगर कोई भी आप एनिमल घर में लाते हैं तो उसकी केयर करनी पड़ती है बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों इसकी सारी डिटेल्स अगर आपको जाननी है क्या क्या केयर्स होती हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं। कोई भी नई वीडियो आएगी तो आप तक ज़रूर आएगी। और लास्ट में एक चीज़ मैं कहना ज़रूर चाहूँगा कि ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है, बहुत सारे लोग कैट्स ले आते हैं, फिर बाद में उसे अबेंडन कर देते हैं, या तो छोड़ देते हैं या फिर घर चेंज कर देते हैं, या फिर उससे कहते हैं भैया किसी और को प्लीज़ बिकवा दो ये, या फिर किसी और को फ्री में दे दो, हमारी बस की नहीं है इसे पालना। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने एक बार कैट ले लिया तो दोस्तों इन्हें बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो जाती है, बहुत ज़्यादा लगाव हो जाता है, ठीक है। मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये अब भी, और यहाँ पे शू बैठी हुई है, पूरे कैमरे के एंगल में आई हुई है, ठीक है। यहाँ पे स्नोई बैठी हुई है, ठीक है, आप देख सकते हैं स्नोई।
सॉरी क्रिस्टल बैठी हुई है। तो दोस्तों इन्हें बहुत ज़्यादा लगाव हो जाता है और कई बार ऐसा होता है कि जब आप इनको अबेंडन कर देते हैं या छोड़ देते हैं, घर एकदम से चेंज कर देते हैं एक एक साल दो दो साल पालने के बाद, तो ये डिप्रेशन में आके मर भी जाते हैं। और जब आप नहीं, क्योंकि उस टाइम पे मैंने देखा है लोग बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो जाते हैं, वो बस सोचते हैं किसी के, किसी को दे दें हम कैसे ना कैसे, उसे ये नहीं देखते कि वो बंदा ऐसे पाल सकता है कि नहीं पाल सकता, क्या वो इतना खर्चा कर सकता है, वो बस दे देते हैं। तो बहुत सारी जगह मैंने देखा है कि वो कैट्स की हालत बहुत ख़राब हो जाती है, क्योंकि उन्हें दे देते हैं वो लोग कि जिन्हें कैट्स को पता ही नहीं है कैसे पालना है, वो दूध रोटी खिलाते हैं। अब आप देखें ये Persian cat, आप इतनी एग्जॉटिक ब्रीड घर पे लेके आ रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि दूध रोटी पे सर्वाइव कर पाएंगे? और इनफैक्ट अगर हम बात करें इंडी कैट की, इंडियन कैट जो होती है, 90% कैट को दूध डाइजेस्ट ही नहीं होता, तो दूध रोटी, रोटी कार्बोहाइड्रेट होता है, वो उनके लिए अच्छी नहीं होती। तो दोस्तों कभी भी ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है, अगर आप Persian cat पाल रहे हैं तो आप पहले सोच समझ लें कि हाँ भाई ये एक्सपेंस, ये जिम्मेदारी आप उठा सकते हैं ज़िंदगी भर के लिए, जब तक ये आपके साथ हैं, ठीक है, जब तक ये आपके साथ हैं। अगर आप नहीं उठा सकते तो दोस्तों आ, किसी की ज़िंदगी ख़राब ना करें, किसी जानवर को परेशान ना करें, ना परचेज़ करें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, जय हिंद।